Hello, आप सभी का जीत क्लासेस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर फिर से स्वागत है। कल हमने blood relation की पहली क्लास की थी, आज हम दूसरी क्लास करेंगे और हमारा रक्त संबंध आज खत्म हो जाए। कल हम दूसरा टॉपिक लेंगे। देखते हैं रक्त संबंध के कुछ क्वेश्चन। एक क्वेश्चन, एक पुरुष की ओर इशारा करते हुए महिला ने कहा, पुरुष की ओर इशारा करते हुए महिला ने कहा, उसकी माँ, पुरुष की माँ, माँ मेरी माँ की इकलौती बेटी है। इस महिला की माँ की इकलौती बेटी है, एक ही बेटी है मतलब महिला खुद है। वह महिला रिश्ते में उस पुरुष का क्या लगेगी, लगती है। तो ये महिला उस पुरुष की क्या लगेगी? उसकी माँ, इस पुरुष की माँ, महिला की माँ की इकलौती बेटी मतलब ये महिला खुद है। तो महिला इस पुरुष, इन दोनों का क्या संबंध होगा? माँ बे पुत्र, तो पुरुष महिला के क्या लगेगा? ये पुरुष महिला रिश्ते में उस पुरुष की क्या लगेगी? माँ, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, एक आदमी का परिचय देते हुए, आदमी का परिचय दे रही है महिला, महिला ने कहा उसके ससुर के पिता, इसके ससुर के पिता, ससुर के पिता मेरे ससुर हैं। उसके ससुर के पिता, महिला के, महिला ने कहा उसके ससुर के पिता, इसके आदमी के ससुर के पिता, उस ससुर के पिता मेरे ससुर हैं, के पिता इस महिला के ससुर हैं। तो आदमी का महिला से क्या संबंध होगा? अब आदमी का महिला से क्या संबंध होगा? इस आदमी के ससुर के पिता महिला के ससुर हैं, तो महिला आदमी से क्या संबंध होगा? दामाद। ये क्या लगेगा? आदमी दामाद, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, एक औरत की ओर एक औरत की तरफ इशारा करते हुए आदमी ने कहा, इस औरत के बारे में आदमी ने कहा, ये मेरे पिता की बेटी, ये औरत इस आदमी के पिता की बेटी, इसकी बहन पिता की बेटी की, पिता की बेटी की बेटी, ये मेरे पिता की बेटी की बेटी की माँ है। इस बेटी की माँ यही होगी ये। तो वह आदमी उस औरत से किस प्रकार संबंधित है? तो ये आदमी इस औरत से किस प्रकार संबंधित है? पूछा क्या गया है कि आदमी यह मेरे पिता की, मतलब इस आदमी के पिता की बेटी, इसकी बहन, बहन की बेटी की माँ, यही होगी सेम इसकी बहन। तो किस प्रकार संबंधित है? भाई बहन। तो आदमी उस औरत से किस प्रकार संबंधित है? भाई, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, एक व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए राम ने कहा, इस व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए राम ने कहा, राम उसका एकमात्र भाई, इस व्यक्ति का भाई मेरे मेरी बेटी के पिता, इस राम की बेटी, ये मान लो इस राम की बेटी के पिता, राम की बेटी के पिता कौन होगा? राम खुद। राम की बेटी के पिता का पिता मतलब राम का पिता, पिता का पिता है, तो वह भाई व्यक्ति राम से किस प्रकार संबंधित होगा? उसका भाई, इस व्यक्ति का भाई राम के बेटी के पिता का पिता है, तो यह है राम का पिता, राम के पिता का भाई, राम के क्या लगेगा? चाचा, पिता का भाई चाचा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, एक फोटो की ओर इशारा करते हुए सूरज ने कहा, ये फोटो है किसी की और सूरज कहता है उसकी पुत्री, इसकी पुत्री शोभा इस फोटो वाले आदमी की पुत्री है शोभा, मेरी माँ की पोती है। इस सूरज की माँ की पोती है, माँ की पोती। तो बताइए वह सूरज तस्वीर किसकी थी? तो ये बताना है ये तस्वीर किसकी थी। ये इसकी माँ की पोती है, मतलब या तो इसकी खुद की बेटी होगी या फिर ये शोभा, या फिर इसके भाई की बेटी होगी। तो ये कौन है? भाई ही है। ये फोटो वाले आदमी की ओर इशारा करके कह रहे हैं कि इसकी बेटी, तो ये कौन होगा? भाई। तो सूरज, ये तस्वीर किसकी है? सूरज के भाई की, सूरज के भाई की, ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि ये सूरज के माँ की पोती है, माँ की पोती, तो ये तस्वीर वाला भाई ही होगा, क्योंकि भाई की बेटी इसकी माँ की पोती लगेगी। अगला क्वेश्चन, एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए सुनीता बोली, तस्वीर की ओर इशारा कर रही है सुनीता बोली, वह मेरे चाचा की, ये तस्वीर है, वह सुनीता बोली वह मेरे चाचा की, चाचा की पुत्री, इस चाचा की पुत्री का भाई है, चाचा की पुत्री का भाई है, तो पुरुष सुनीता के किस प्रकार संबंधित है? तो ये तस्वीर किसकी है? उसके चाचा की पुत्री की भाई की। तो चाचा की पुत्री चचेरी बहन और भाई चचेरा भाई, तो ये तस्वीर वाला आदमी सुनीता के क्या लगेगा? चचेरा भाई, चाचा के बेटा चचेरा भाई, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, राजीव मोनू का भाई है, राजीव मोनू का भाई है। सोनिया सुनील की बहन है, एक सोनिया किसकी बहन है? सुनील की। मोनू सोनिया का पुत्र है, ये मोनू है जो सोनिया का पुत्र है।
सोनिया का पुत्र है। तो राजीव और सुनील का क्या रिश्ता होगा? तो राजीव और सुनील का क्या रिश्ता होगा? और मोनू किसका पुत्र है? सोनिया का। सोनिया कौन है? माँ। तो मोनू का भाई राजीव है, तो राजीव की भी माँ सोनिया। तो सोनिया का भाई इस राजीव के क्या लगेगा? मामा। सोनिया का भाई मामा, माँ का भाई मामा। तो इन दोनों का रिश्ता क्या है? सुनील और राजीव में क्या रिश्ता है? मामा भांजा का, मामा भांजा। ऑप्शन नंबर ए, मामा भांजा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, मैं अविनाश की माता, मैं अविनाश की माता, अविनाश की माता के पिता, अविनाश की माता के पिता अविनाश के नाना, नाना का पुत्र, तो अविनाश की माता का भाई। तो अविनाश मेरा कौन है? अविनाश की माता के पिता अविनाश के नाना, माता के पिता का भाई, माता का भाई। तो अविनाश मेरा कौन होगा? तो ये मैं हूं जो कौन है? अविनाश का भाई। तो मामा भांजा का रिश्ता होगा। अविनाश मेरा क्या लगेगा? अविनाश भांजा, ऑप्शन नंबर बी भांजा। अगला क्वेश्चन, अरुण रोहित का पिता है। अरुण रोहित का पिता है, रोहित पुत्र। अरुण रोहित का पिता है, रोहित माला का भाई है, रोहित माला का भाई। अरुण है जो रोहित का पिता है, रोहित माला का भाई है, तो माला के भी पिता अरुण। माला दिलीप की पत्नी है। माला किसकी पत्नी है? दिलीप की। हमने पिछली क्लास में देखा था कि पति पत्नी का रिश्ता है तो तीर का निशान और भाई बहन का है तो प्लस का निशान। माला दिलीप की पत्नी है, तो दिलीप का रोहित से क्या संबंध होगा? दिलीप का रोहित से क्या संबंध होगा? दिलीप पत्नी का भाई साला और बहन का पति जीजा।
तो दोनों का क्या संबंध होगा? जीजा साला का। अब पूछा क्या गया है कि दिलीप का रोहित से क्या संबंध है? इस दिलीप का रोहित से क्या संबंध है? दिलीप रोहित के क्या लगता है? तो दिलीप रोहित के क्या लगता है? जीजा, बहन का पति जीजा, ऑप्शन नंबर ए जीजा। अगला क्वेश्चन, मनोज ने सुनील से कहा कि, मनोज ने सुनील से कहा वह टीवी देख रहा व्यक्ति, कोई टीवी देख रहा है उस व्यक्ति के बारे में बात करना, वह व्यक्ति मेरे दादाजी, मतलब सुनील के दादाजी। मनोज ने सुनील से कहा, मनोज ने सुनील से कहा, तो मनोज के दादाजी, वह मेरे दादाजी के पुत्र, दादाजी का पुत्र, दादाजी का पुत्र के पुत्र की, दादाजी के पुत्र मतलब मनोज के पिता, पिता का पुत्र मनोज खुद, मनोज इकलौते, मेरे दादाजी के पुत्र के पुत्र की इकलौती बहन है, मतलब मनोज की बहन। तो बताओ उस व्यक्ति का मनोज से क्या रिश्ता होगा? मन, इस बहन का पति है, तो मनोज का उस व्यक्ति से क्या रिश्ता होगा? मनोज का इस व्यक्ति से क्या संबंध होगा? बहन का पति जीजा, साला का रिश्ता होगा। अब पूछा किया गया है कि मनोज का के साथ क्या रिश्ता है, उस व्यक्ति का मनोज के साथ क्या रिश्ता है? जीजा का रिश्ता है, ऑप्शन नंबर ए जीजा। अगला क्वेश्चन, राजेश ने कहा, राजेश ने कहा ये लड़की, किसी लड़की के बारे में बता रहा है, लड़की, ये लड़की मेरी माँ, राजेश की माँ के पोते की, राजेश की माँ के पोते की पत्नी है, की पत्नी मतलब राजेश के पुत्र की पत्नी है, तो राजेश उस लड़की का क्या लगेगा? इस राजेश के पुत्र की पत्नी, पुत्र की पत्नी इस राजेश की क्या लगेगी? बहू। और ये राजेश इसके क्या लगेगा? ससुर। राजेश के पुत्र की पत्नी राजेश की बहू और राजेश क्या ससुर, ऑप्शन नंबर सी। तो राजेश उस लड़की का क्या लगेगा? ससुर। अगला क्वेश्चन, पी और क्यू भाई हैं, पी और क्यू भाई हैं, भाई बहन के रिश्ते में प्लस या भाई भाई का रिश्ता हो तो भी प्लस का निशान। आर और एस बहनें हैं, आर और एस दोनों बहनें हैं। स्त्रीलिंग में ये गोल निशान बनाना। पी का पुत्र एस का भाई है, पी का पुत्र, इस पी का पुत्र है एस का भाई, कोई भी हो एस का भाई है, तो क्यू का आर से क्या संबंध होगा? तो क्यू का आर से क्या संबंध होगा यही पूछा है। पी कौन है? क्यू का भाई, और आर और एस बहन है, और बहन के भाई मतलब ये पिता, पिता का भाई, ये तीनों भाई बहन है, तो इन तीनों का पिता पी है और पी का भाई है क्यू, पिता का भाई क्या लगेगा? चाचा। तो क्यू का आर से क्या संबंध है? क्यू आर के क्या लगेगा? चाचा, चाचा, पिता का भाई चाचा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है समीकरण का। इसे हम समीकरण दिया हुआ है, ए इंटू बी का अर्थ है ए बी का पिता है, ये रहा समीकरण। अब इस समीकरण से सोल्व करेंगे, ये समीकरण वाले क्वेश्चन है, तो देखिए कैसे करना है। P into Q, P into Q, यहाँ देखो ए इंटू बी का अर्थ है ए बी का पिता है, तो P into Q, P Q का पिता है, Q plus R, A plus B का अर्थ है ए बी की माता है, तो Q plus are का मतलब Q R की माता है, Q है जो R की माता है तो स्त्री है। R भाग और S, तो इसमें प्रश्न में क्या आ, A भाग B का अर्थ है ए बी की बहन है, तो आर एस की बहन है, आर एस की बहन है। S minus T, A minus B का अर्थ है ए बी का भाई है, तो एस माइनस टी का अर्थ एस टी का भाई है। तो किसका संबंध पूछे गए हैं? पी का टी से क्या रिश्ता है, इस पी का इस टी से क्या रिश्ता है? पुत्री, पुत्री के पुत्री, ये तीनों भाई बहन है, तो इनकी माँ है, माँ का पिता क्यों, क्यों माँ का पि, माँ के पिता इनके क्या लगेंगे? नाना। तो पी का टी से क्या रिश्ता होगा? नाना का। ऑप्शन नंबर ए बी, नाना। नान, नानी नहीं नाना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक परिवार में पांच विवाहित जोड़े हैं, पांच विवाहित जोड़े, दादा, दादा के चार पुत्र, पांच विवाहित जोड़े परिवार है तो परिवार में पांच विवाहित जोड़े हो सकते हैं। दादा और दादा के पुत्र, चार चार उनके पुत्र हैं, इनके चार पुत्र हैं, इनके भी वापस चार चार पुत्र हैं। तो पूछे किया गया है कि परिवार में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? कुल सदस्यों की संख्या चार चार पुत्र है चारों के, तो सोलह, और पांच विवाहित जोड़े हैं तो पांच का डबल दस, दस और सोलह छब्बीस। तो परिवार में कुल सदस्यों की संख्या कितनी होगी? छब्बीस, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, एक परिवार में एक परदादा है, एक परदादा। अगला क्वेश्चन, एक परिवार में एक परदादा, एक परदादा है, दो दादा, दादा और तीन पिता हैं, पिता और दो पुत्र हैं, तीन पुत्र हैं, दो पुत्र हैं, एक पर पोता पुत्र है। तो परिवार में पुरुष सदस्यों की संख्या कितनी है? पुरुष सदस्यों की संख्या, एक परदादा है, ये एक परदादा है, इसके परदादा ही है, ये इनका परपोत्र, दो दादा, दो दादा, तो एक ये परदादा है जो इस पिता के दादा है और इस पुत्र के ये दादा, तो दो दादा, तीन पिता है, तीन पिता, इस पुत्र के ये पिता और इस पिता के ये दादा और इस दादा के ये परदादा, पिता है तो तीन पिता, तीन पुत्र है, इस परदादा का एक पुत्र दादा, इस दादा का एक पुत्र पिता और इस पिता का एक पुत्र, मतलब तीन पुत्र, दो पुत्र हैं, दो पोते हैं। एक तो ये पिता इस परदादा का पोता है और इस दादा का एक पुत्र पोता है, तो दो पोते, एक पड़पोत्र है, एक पड़पोत्र, इस परदादा का एक पड़पोत्र है। तो परिवार में कुल सदस्यों की संख्या कितनी? एक, दो, तीन और चार। तो पुरुष सदस्यों की संख्या चार, ऑप्शन नंबर डी।